चलो सबको गुड इवनिंग। एक बार ऑडियो देख लोगे सबको कि आवाज़ कैसी आ रही है, आवाज़ साफ आ रही है, फिर class शुरू करते हैं, ठीक है। और I hope अभी तक का जो चल रहा है ये छुट्टी है आप लोगों की, एक तरह से आप उसको यूज़ कर पा रहे हैं, मतलब कोई आपकी एजुकेशन में या फिर प्रिपरेशन में ब्रेक नहीं आ पाया होगा। इसके लिए आप लोग भी प्रयासरत रहिए, क्योंकि जब सब कुछ नॉर्मल होगा ना तो competition will be just like it was earlier. पहले जैसे था कंपटीशन, कंपटीशन का लेवल वैसा ही रहेगा और हमें क्या है तैयार होकर के सामने आना है। तो प्रिपरेशन अपनी ऐसी रखनी है कि जैसे ही सामान्य हो हालात, हम लोग जब परीक्षा के लिए प्रिपेयर्ड रहें, खुद को प्रिपेयर रखें आप लोग। चलिए तो एक बार ऑडियो को लेकर के कमेंट कर देना कि आवाज़ कैसी आ रही है, आवाज़ साफ़ आ रही है नहीं सबको, फिर class हम लोग शुरू करेंगे अपनी। चलिए ऑडियो ठीक है तो class शुरू करते हैं, ठीक है। गुड, सबको गुड इवनिंग, शुभम को गुड इवनिंग, विकास को गुड इवनिंग, अजय को गुड इवनिंग। चलिए class शुरू करते हैं, ठीक है। Swifts are busy nesting in the roof and performing acrobatics outside my window. तो पार्सिंग से शुरू करते हैं इसकी, मार्कर हटा देते हैं। ये नई कहानी है, इसका पेज नंबर है आपका 103, ठीक है। पेज नंबर है 103। पहले पैराग्राफ से इसके हम लोग शुरू कर रहे हैं। चलो सबको गुड इवनिंग, सबको प्रणाम। चलो शुरू करते हैं। यहाँ पे पहला जो शब्द है वो आपका नाउन है, प्लूरल नाउन है। एक सेकेंड रुकना।
ये आपका प्लूरल नाउन है, पंछी का नाम है, एक तरह का पक्षी होता है स्विफ्ट। आर बिजी, ये बी वर्ब का रूप है तो यहाँ मेन वर्ब हो जाएगा और इसके साथ आपने एडजेक्टिव यूज़ किया है बिजी। स्विफ्ट्स आर बिजी यानी स्विफ्ट पंछी जो है वो बिजी है। नेस्टिंग इन द रूफ, किस चीज़ में बिजी है? नेस्टिंग इन द रूफ वर्ब का चौथा रूप, इन प्रीपोजिशन हो गया, द आपका आर्टिकल हो गया, रूफ आपका नाउन हो गया। तो यहाँ पे एक स्ट्रक्चरल डायलेमा आप लोगों के सामने आता है कि यह कौन सा स्ट्रक्चर है जिसमें हम लोग बिजी यूज़ करें वर्ब का चौथा रूप और उसके ठीक बगल में हम लोग यूज़ कर रहे हैं वर्ब का चौथा रूप। तो ये आप अगर डिक्शनरी में कभी बिजी शब्द की मीनिंग देखिएगा तो लिखा रहेगा बिजी विथ समथिंग या समबडी या बिजी डूइंग समथिंग, यानी बिजी के बाद नाउन रहेगा समबडी या समथिंग कि किसके साथ बिजी है तो बिजी विथ लगा रहेगा, अदरवाइज लिखा रहेगा बिजी डूइंग समथिंग कि क्या करने में आप व्यस्त हैं। गुड इवनिंग भूमिका, कमलेश, दोनों को गुड इवनिंग। तो मीनिंग एक बार बता देते हैं, जो अपने बच्चे हैं, जो class के बच्चे हैं उन्हें कोई दिक्कत नहीं होगी, उन्हें आइडिया है how to do such things. और जो बाहर के बच्चे हैं जो हमें यूट्यूब के माध्यम से जानते हैं वो धीरे धीरे इसके आदत डाल दें। तो बिजी देखिएगा, एडजेक्टिव और वर्ब दोनों रूप में हम लोग यूज़ करते हैं। यहाँ एडजेक्टिव हम लोगों ने पकड़ा है तो देखिएगा बिजी विथ समबडी या समथिंग या फिर बिजी डूइंग समथिंग, ठीक है। तो बिजी रहेगा, बिजी के बाद डूइंग यानी वर्ब का चौथा रूप रहेगा, फिर समथिंग रहेगा। तो यहाँ पर भी वही था, बिजी और उसके बाद डूइंग यानी वर्ब का चौथा रूप, इसलिए एडजेक्टिव के साथ हमने क्या यूज़ किया, वर्ब का चौथा रूप यूज़ किया है। Are busy nesting in the roof and, and के दोनों तरफ का स्ट्रक्चर सेम होना चाहिए। नेस्टिंग इन द रूफ, उसके बाद फिर वी फोर है, ये भी वर्ब का चौथा रूप होगा। परफॉर्मिंग एक्रोबैटिक्स, एक्रोबैटिक्स आपका नाउन है। एक्रोबैटिक्स एक ऐसा नाउन है जिसके स्पेलिंग में तो एस लगा रहता है बट वो सिंगुलर है। आउटसाइड माई विंडो, तो आउटसाइड आपका प्रीपोजिशन है, ठीक है। आउटसाइड दो पार्ट्स ऑफ स्पीच होता है, आप लोगों में से अधिकतर लोगों को पता होगा, ठीक है, और जिनको नहीं पता उनको बता दे रहे हैं। कितना लोग पार्ट्स मतलब पार्सिंग करके रखे हो, ठीक है। एडवर्ब इत्यादि सब होता है बट यहाँ पे हम लोग यूज़ करें इसको प्रीपोजिशन की तरह। ये पॉजिटिव एडजेक्टिव है और मेरे सवाल का जवाब ज़रूर दोगे कितना लोग पार्सिंग करके रखते हो रोज़, ठीक है। I need that answer.
गुड इवनिंग दीपमाला आपको भी। और आप लोग आई होप एकदम सोशल डिस्टेंसिंग को बढ़िया से फॉलो करें। गुड इवनिंग स्नेहा। सभी लोग सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करके रखिए, ठीक है। जिस बीमारी का इलाज नहीं उससे बचाव ही कीजिए। और ये तो हमारा सपना है जो सत्य हो रहा है, मतलब कोई घर से निकलने नहीं कह रहा, हमें कोई काम करने नहीं कह रहा है, ठीक है। ठीक है, I don't have to do anything, I just have to wake up on time, take a bath, पूजा करता हूँ, एक्सरसाइज करते हैं थोड़ा बहुत, आपको पढ़ाते हैं, दिन भर किताबें पढ़ते हैं या फिल्में देखते हैं, खाते हैं, और घर वाले खुश हैं। मतलब ये सारी चीज़ें देख के घर वाले खुश हैं कि घर पे रहता है, ठीक है। हाँ, प्रणाम स्वीटी आपको भी। आप लोग लेट कैसे हो जाते हैं? लैपटॉप में डिक्शनरी कैसे इंस्टॉल करें सर, लिंक। शुभम, लैपटॉप में डिक्शनरी इंस्टॉल करने के लिए आपको अपने किसी मित्र की सहायता लेनी पड़ेगी। इसलिए सहायता लेनी पड़ेगी क्योंकि लैपटॉप में इंस्टॉल करने के लिए एक सीडी आती है जो डिक्शनरी जब आप परचेज़ करते हैं ना तो उसके साथ आती है, ठीक है। तो आपके सर्कल में किसी न किसी व्यक्ति ने, ठीक है, तो आप किसी मित्र को अगर किसी ने ऑक्सफोर्ड की एडवांस लर्नर डिक्शनरी खरीदी है तो उसके लास्ट पेज पे जो कवर होता है ना उस पर चिपकाई हुई रहती है CD, and that helps you, ठीक है। चलिए आगे देखा जाए। They do everything on the wing. अच्छा, कमलेश भी सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन कर रहा है, करना ही पड़ेगा, कोई उपाय नहीं है, we don't have any other way, ठीक है। चलिए, कोई उपाय रहता तो फिर समझ में आता, कोई उपाय नहीं है तो बस prevention is the best thing that we can do right now. यहाँ पे है डे दे डू एवरीथिंग, तो दे आप जान रहे हैं स्विफ्ट्स के लिए आ रहा है, तो स्विफ्ट्स प्लूरल तो दे भी प्लूरल, ये आपका प्रोनाउन है। डू वर्ब का पहला रूप है, ठीक है। ऑन द विंग एक फ्रेज होता है बच्चा, ऑन द विंग आपका क्या होता है, एक फ्रेज होता है जिसकी मीनिंग होती है उड़ते हुए। They do everything on the wing, वो जो भी करते हैं वो उड़ते हुए करते हैं, ठीक है। तो एवरीथिंग आपका यहाँ प्रोनाउन है, हर जगह ही प्रोनाउन होता है। ऑन द विंग एक फ्रेज है जिसकी मीनिंग होती है उड़ते हुए। जहाँ दिक्कत हो पूछ लेगा कोई भी, ठीक है, फील फ्री टू आस्क। और शुभम अगर नहीं मिलेगा ना तो फिर कोई उपाय कर दिया जाएगा, ठीक है। बट इसके लिए थोड़ा सा क्या है ना, आपको कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए, आ, तो आप इंस्टॉल कर पाएंगे। ऐसे अब देख लीजिए कोशिश करके, अगर किसी दोस्त के पास नहीं मिलता है तो फिर एक दो दिन बाद हमसे फिर यही रिक्वेस्ट कीजिएगा। आगे देखते हैं, और आप लोगों से वही आशा है कि आप लोग क्या है शेयर करते रहें, शेयर करना बहुत ज़रूरी है। Share if you care, share करें अगर आपको फ़र्क पड़ता है, ठीक है। आप रेगुलरली शेयर करोगे तो धीरे धीरे अपने आप क्या है सब्सक्राइबर, ऐसे तो बहुत ही कम है, बट फिर भी क्या हमारा काम बनता है कि I have to make a request, जैसे आप लोग रिक्वेस्ट करते हैं।
एवरीथिंग ऑन द विंग यानी उड़ते हुए, ये फ्रेज है। ऑन द विंग की मीनिंग होती है इन फ्लाइट, उड़ते हुए। इट सीम्स ऐसा लगता है, इट आपका हो गया प्रोनाउन, सीम्स हो गया वर्ब का पांचवा रूप। इंक्लूडिंग यहाँ पे प्रीपोजिशन की तरह आप यूज़ कर सकते हैं इंक्लूडिंग को, ठीक है। इंक्लूडिंग को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं, प्रीपोजिशन की तरह यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, इसका ध्यान रखना है। ये नहीं कि इंक्लूड वर्ब से ये एडजेक्टिव हो गया। फीडिंग एंड मेकिंग लव, ये जेरंड है, वर्ब का चौथा रूप है, नाउन की तरह इस्तेमाल हो सकता है, ठीक है। फीडिंग एंड मेकिंग लव, तो आप जेरंड की तरह इसको यूज़ कर रहे हैं। आगे जब मीनिंग बताएंगे ना तो हम क्लियर कर देंगे। वर्ब के चौथे रूप के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये इंडिपेंडेंट पार्ट्स ऑफ स्पीच है तो फ़र्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। आगे देखिएगा, the wind article noun, in the pines, in आपका प्रीपोजिशन हो गया, द आपका आर्टिकल हो गया, पाइंस आपका नाउन हो गया, वृक्षों की बात हो रही है, पाइन वृक्ष होते हैं जो कोनिफेरस ट्रीज होते हैं उनको पाइन कहते हैं। एक इस तरह के जो वृक्ष होते हैं उनको कोनिफेरस ट्रीज कहते हैं, ठीक है। शंकुवन आप लोगों ने कहीं पढ़ा होगा, इस तरह के वनों को क्या कहते हैं हम लोग, कोनिफेरस ट्रीज कहते हैं। पासिंग नहीं बच्चा, parsing, parsing, P A R S I N G. और उसके अलावा शेयरिंग भी करना है, you have to share the channel as much as possible. आगे देखते हैं, in the pines and deodars, and conjunction है, देवदार भी आपका नाउन है, ये भी वृक्षों के नाम होते हैं। हम्स एंड मोन्स, ये वर्ब का पांचवा रूप है, ये भी वर्ब का पांचवा रूप है, एंड आपका यहाँ पे कंजंक्शन है। But in the chestnut, but आपका कंजंक्शन है, इन प्रीपोजिशन हो गया, द आर्टिकल हो गया, चेस्टनट नाउन हो गया, इट प्रोनाउन हो गया, रसल्स वर्ब का पांचवा रूप हो गया, एंड कंजंक्शन है, और चैटर आपका वर्ब का पांचवा रूप है। रेगुलर किया कीजिएगा ना तो मैच कीजिएगा। इंक्लूडिंग प्री कैसे है सर? अरे स्वीटी, डिक्शनरी में लिखा हुआ तो है। अगर हमारा नाम कमला प्रसाद रख दिया जाता तो आप पूछते कि सर आपका नाम कमला प्रसाद क्यों है, तो बस माता पिता ने रख दिया तो रख दिया। तो जब आप डिक्शनरी में जाएंगे और आप पाएंगे कि इंक्लूडिंग क्या है, प्रीपोजिशन है, लिखा हुआ है तो लिखा हुआ है। जैसे आप कैसे कहते हैं कि फॉर प्रीपोजिशन है, कैसे पता? क्योंकि फॉर प्रीपोजिशन है, हमने पढ़ा है, ठीक है। तो इंक्लूडिंग आपका क्या है, प्रीपोजिशन, ठीक है। चलिए आगे देखा जाए, इंक्लूडिंग इज अ प्रीपोजिशन, मिटा देते हैं फिर समझाते हैं आगे।
It rustles, chatters and makes, ये भी वर्ब का पांचवा रूप है। चीयरफुल आपका एडजेक्टिव है जो कन्वर्सेशन नाउन के लिए आप यूज़ कर रहे हैं। The horse chestnut in full leaf, the article है, हॉर्स चेस्टनट एक कंपाउंड नाउन है बच्चा। Good evening Abhijeet. In full leaf, full आपका एडजेक्टिव है, लीफ आपका नाउन है, इज आपका बी वर्ब का रूप है, मेन वर्ब है यहाँ पे। चेस्टनट बत, बताएंगे ना जब मीनिंग बताएंगे, पौधा होता है, चेस्टनट नाउन है। ए आपका आर्टिकल है, मैग्निफिसेंट आपका एडजेक्टिव है और साइट आपका नाउन है। ठीक है, हाँ बिल्कुल शुभम, सुधार होता है, यही तरीका ही है बच्चा। आप एक बात हमेशा ध्यान दीजिएगा, टीचर का काम क्या है, क्या हम जानकारी क्रिएट करते हैं? नहीं, हम कोई भी इंफॉर्मेशन क्रिएट नहीं करते हैं। जो भी इंफॉर्मेशन हम आपको दे रहे हो कहीं ना कहीं पहले से पड़ी हुई है। हमारा एकमात्र काम है एक ऐसा तरीका खोज करके आपको देना जिस तरीके से उस इंफॉर्मेशन को आप रिटेन कर सकें। ठीक है, तो जो चीज़ें हमारे काम आई, जिन चीज़ों के कारण हमारे सब्जेक्ट्स में हमारा इम्प्रूवमेंट हुआ और हमारी नौकरी लगी, हमने बेरोज़गारी दूर की, बस वही तरीका हम आपको बताते हैं जो प्रैक्टिकल है। ठीक है, जिससे हमें लाभ हुआ उससे आपको भी लाभ होगा, यही सिंपल सा फंडा है। अब मीनिंग समझाते हैं, अब कहानी पे थोड़ा फोकस करते हैं। आई होप आप रेगुलर पढ़ के आओ, पार्सिंग करो, आपको फ़ायदा होगा ही होगा, नहीं होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। ठीक है कि फ़ायदा ना हो। स्विफ्ट्स एक खास तरह के पंछी होते हैं, आप बोलिएगा तो दिखा देते हैं आज, ठीक है। खास तरह के पंछी होते हैं, थोड़ा ये तेज़ उड़ते हैं, उड़ने में क्या होते हैं, माहिर होते हैं। ठीक है, इस पंछी को हम लोग क्या कहते हैं, स्विफ्ट कहते हैं। ठीक है, तो इसी की बात की जा रही है कि ये बिजी हैं, नेस्टिंग इन द रूफ, छत में क्या है, अपना घोंसला बना रहे हैं, छत में अपना घोंसला बनाने में यह बिजी हैं। एंड परफॉर्मिंग एक्रोबैटिक्स, और हवा में कलो कलाबाजियाँ कर रहे हैं। आउटसाइड माई विंडो, मेरी खिड़की के बाहर, मेरी खिड़की के सामने। They do everything on the wing, वो हर काम उड़ते हुए करते हैं। It seems including feeding and making love, चाहे खाना खाना हो, खाना खिलाना हो, चाहे प्यार करना हो, सारा काम उड़ते हुए ही करते हैं। The wind in the pines and deodars hums and moans, ये सभी साउंड को रिप्रेजेंट करने वाले टर्म है जिनको हम गोल कर रहे हैं।
तो यहाँ पे कहा जा रहा है जो हवा है वह गुनगुनाती है जब वह गुजरती है पाइन और देवदार के वृक्षों से होकर के, लेकिन चेस्टनट के वृक्ष से जब वो होकर के गुजरती है तो वह खड़खड़ाती है एंड चैटर्स और बातें करती है एंड मेक्स चेयरफुल कन्वर्सेशन। तो ये सारी जो बातें हैं ये फिगरेटिव स्टेटमेंट्स हैं। कैसे स्टेटमेंट्स हैं? फिगरेटिव। तो कविता एवं कहानियों में क्या होता है ना, हम लोग फिगरेटिव स्टेटमेंट्स का प्रयोग करते हैं, फिगर ऑफ स्पीच का प्रयोग करते हैं, क्योंकि सचमुच में पेड़ तो आपस में बातें नहीं कर सकती, हवा पेड़ों से बातें नहीं कर सकती, लेकिन ये कह रहा है लेखक कि जब हवा अलग-अलग पेड़ों से गुजरती है तो अलग-अलग तरह से साउंड आता है। The horse chestnut in full leaf is a magnificent sight. एक पौधा है horse chestnut in full leaf, जब इस पे सारे पत्ते आ जाते हैं तो ये बहुत ही सुंदर दृश्य होता है देखने में। इस पौधे को भी चेक कर लिया जाए कि ये कैसा दिखता है, हमारी भी जिज्ञासा है, आपके बहाने हम भी देख लेंगे। चलिए, तो वृक्ष की जगह दिए हुए है, ये ऐसा पौधा दिखता है, ठीक है। इसका चलिए ट्री नहीं दे करके इसके फल को दिखा रहा है, हम लोग ट्री देखा जाए, ठीक है। तो यह है हॉर्स, हॉर्स चेस्टनट आपका, जो चेस्टनट होता है, मतलब जितने भी नट्स होते हैं ना उनके नाम में नट लगा हुआ रहता है, यानी जो कठोर बीज वाले फल जिनके भी होते हैं उनको नट कहते हैं, चाहे कैश्यू नट हो गया आपका, वालनट हो गया या चेस्टनट हो गया, ये उसका वृक्ष है, ठीक। तो ये जब इनके ऊपर पूरे पत्ते आ जाते हैं तो बहुत ही दिखने में शानदार लगते हैं, ये हमारे राइटर का कहना है, ठीक। आगे देखते हैं। Amongst the current fraternity of writers, I must be that very rare person, an author who actually writes by hand. तो अभी जो समूह है, अभी जो फ्रेटर्निटी ये ग्रुप है राइटर्स का, आई मस्ट बी, तो उसमें शायद मैं वह रेयर आदमी हूँ, दुर्लभ आदमी हूँ, जो मुश्किल से मिलता है उसको रेयर या दुर्लभ कहते हैं। एन ऑथर, कुछ बच्चे हैं जो लेट से जुड़े हैं, जो बच्चे लेट से जुड़े हों, पार्सिंग का पहला जो पैराग्राफ हम लोग पार्स करते हैं वो हमेशा मिस कर जा रहे हैं, तो क्या है इस वीडियो को दोबारा रिवाइंड करके देख लीजिएगा, पार्सिंग नहीं मिस करना है, ठीक है। An author who actually writes by hand, मैं एक ऐसा लेखक हूँ जो अभी भी हाथ से लिखता है। अधिकतर टीचर्स, सॉरी जो राइटर्स होते हैं वो डिक्टाफोन यूज़ करते हैं, डिक्टाफोन या फिर वो लोग यूज़ करते हैं इलेक्ट्रॉनिक या फिर मैनुअल टाइपराइटर का प्रयोग करते हैं, या कुछ लोग कंप्यूटर का भी प्रयोग करते हैं। लेकिन हमारे जो राइटर है उनका कहना है कि हम वो रेयर ब्रीड हैं जो अभी भी हाथ से लिखता है।
आगे देखा जाए, Soon after the invention of typewriter, soon after the invention of the typewriter, typewriter की खोज के ठीक बाद मोस्ट एडिटर्स एंड पब्लिशर्स, बहुत सारे एडिटर्स, एडिटर वह व्यक्ति होता है जो किसी भी लेखक के द्वारा लिखी गई रचना को छापने से पहले एक बार देख लेता है कि इसमें कुछ काट छाट की ज़रूरत तो नहीं है, इसमें कुछ आपत्तिजनक तो नहीं है। तो ऐसे व्यक्ति को हम लोग एडिटर कहते हैं। एडिटर की हिंदी होती है संपादक, ठीक है। तो editor is the person who actually goes through the writing and decides what should be published and what shouldn't, क्या छपना चाहिए और क्या छपना नहीं चाहिए, यही निर्णय वो लेता है, ठीक है। तो अधिकतर और पब्लिशर वह व्यक्ति होता है जो किताब एक्चुअली छापता है या कोई भी रिटर्न मटेरियल छापता है। अंडरस्टैंडेबली, यानी यह क्लियर बात है, refuse to look at any manuscript that was hand written. तो जब टाइपराइटर की एक बार खोज हो गई तो अधिकतर एडिटर्स और पब्लिशर ने सच, मतलब वास्तविकता है और यह सही भी है उनका यह मानना, उन्होंने मैन्युस्क्रिप्ट यानी हाथ से लिखे डॉक्यूमेंट को देखना भी क्या है, बंद कर दिया। क्योंकि हाथ से लिखे डॉक्यूमेंट में क्या होता है ना कि sometimes it becomes tough to identify your particular hand writing. लोगों की हैंड राइटिंग पहचानना भी थोड़ा क्या होता है, एक टफ काम होता है। कुछ साल पहले, a few years earlier, when Dickens and Balzac had submitted their hefty manuscripts in long hand, तो कुछ साल पहले जब डिकेंस और बाल्जाक के राइटर्स हैं, उन्होंने जब अपना भारी भरकम, हेफ्टी का मतलब कि भारी भरकम, हाथ से लिखे हुए मैन्युस्क्रिप्ट लॉन्ग हैंड में सबमिट किए थे, तो जितने लोगों ने शॉर्ट हैंड जान आ, सुना है तो उनको पता होगा कि जो भी चीज़ हम लोग लिखते हैं, नॉर्मल जो हमारी स्पेलिंग होती है उसको कहते हैं लॉन्ग हैंड, और जब उसको छोटा करके लिखते हैं ताकि कम जगह में काम चल जाए तो उसे कहते हैं शॉर्ट हैंड। तो जब वो लॉन्ग हैंड में लिख करके मोटा मोटा किताब देते थे, नो वन हैड ऑब्जेक्टेड, तो कोई भी आपत्ति नहीं करता था, कोई भी ऑब्जेक्शन रेज नहीं करता था। Had their handwriting been awful, अगर उनकी हैंड राइटिंग ख़राब होती, their manuscript would still have been read, तब भी उनकी मैन्युस्क्रिप्ट्स को लोग पढ़ते। फॉर्चुनेटली फॉर ऑल कंसर्न, किस अच्छी बात है, फॉर्चुनेटली मतलब अच्छी बात है, इट्स गुड कि जितने भी लोग कंसर्न है, these and other famous writers took pains over their handwriting, कि ये यानी कि हमारे डिकेंस और Balzac and other famous writer took pains over their handwriting, वो काफ़ी मेहनत करते थे, took pains over their handwriting, अपनी हैंड राइटिंग पे काफ़ी उन्होंने मेहनत की थी, यानी कि उनकी हैंड राइटिंग क्या है, काफ़ी सुंदर थी। सभी बच्चे यहाँ नोटिस करेंगे कि यहाँ पे भी पेन्स शब्द का हमने प्रयोग किया है, तो पेन्स एक अलग नाउन ही है, ये हमेशा प्लूरल फॉर्म में यूज़ करते हैं और इसका मतलब होता है किसी कार्य को करने में जो मेहनत की जाती है उसको पेन्स कहते हैं। यह दर्द से बिल्कुल ही अलग नाउन है, दर्द वाला जो पेन होता है ये इससे अलग नाउन है, इसको ध्यान रखेंगे।
Both Dickens and Thackeray had clear flourishing handwritings. Dickens यानी चार्ल्स डिकेंस और थैकरे कहने का मतलब बाल्जाक थैकरे, इन दोनों की हैंडराइटिंग बहुत साफ थी, फ्लरिशिंग थी। तो फ्लरिशिंग एक एडजेक्टिव की तरह यहाँ यूज़ हुआ है हैंडराइटिंग के लिए। नॉर्मली तो हम सीधे मीनिंग बता के चले जाते हैं, बट आज ये सब बता दे रहे हैं क्योंकि आज ज़्यादा बच्चे हैं, ठीक है, इसलिए समझा दे रहे हैं। तो फ्लरिशिंग का मतलब होता है ना कि कुछ लोग जब लिखते हैं तो उनमें फ्लो रहता है, उनके हैंडराइटिंग में क्या दिखता है, फ्लो दिखता है। तो इनकी हैंडराइटिंग में काफ़ी अच्छा फ्लो था और काफ़ी क्लियर लिखते थे। Somerset Maugham had an upright legible hand, और सॉमरसेट मॉघम करके जो राइटर थे वो सीधा लिखते थे, कर्सिव नहीं लिखते थे, और उनकी हैंडराइटिंग पढ़ने योग्य थी। टैगोर और फाइन फ्लरिश, टैगोर की जो हैंडराइटिंग थी वो काफ़ी सुंदर थी। Churchill's neat handwriting never wavered, और चर्चिल की जो हैंडराइटिंग थी वो एकदम साफ सुथरी थी और कभी वेवर नहीं होती थी, यानी कभी भी उसकी क्वालिटी में उतार चढ़ाव नहीं आया। Even when he was under stress, जब वो स्ट्रेस में यानी दबाव में रहते थे तब भी उनकी हैंडराइटिंग थोड़ी भी ऊपर नीचे नहीं जाती है। I like the bold clear straightforward hand of Abraham Lincoln, it mirrors the man. मुझे अब्राहम लिंकन की बोल्ड यानी मोटे अक्षरों में साफ और स्ट्रेट हैंड राइटिंग, स्ट्रेट हैंड कहने का मतलब है टेढ़ा मेढ़ा नहीं, एकदम सीधा अक्षर लिखते थे अब्राहम लिंकन से, अब्राहम लिंकन जो लिखते थे। इट मिरर्स द मैन, और उनका कहना है हमारे राइटर का कि यह उनके व्यक्तित्व को मिरर करता है, यानी अब्राहम लिंकन खुद जैसे व्यक्ति थे, उनके हैंडराइटिंग भी वैसे ही थी। ठीक है, तो ये आज का टास्क रहा हमारा। आप यहाँ से नॉट से लेकर के मैन तक कल पार्स करके रखिएगा और कम से कम दो या तीन पैराग्राफ खुद से पढ़ के भी रखिएगा, सो that आप कंपेयर कर सके कि आपने क्या मीनिंग निकाली और हमने क्या मीनिंग निकाली। एक बार फिर से ध्यान रखिएगा, this whole process is not about what how many stories we read, but the process that we follow while reading these stories. हम लोग इसलिए नहीं इस सेशन को फॉलो करते हैं कि कितनी कहानियाँ टोटल हम लोग पढ़ लेंगे, बल्कि हम लोग इसलिए, शिबू आप लेट हैं बच्चा, गुड इवनिंग, इस पूरे सेशन को रिवाइंड करके एक बार देख लीजिएगा। हम लोग ये सेशन इसलिए फॉलो करते हैं कि कौन-कौन से प्रोसेसेस फॉलो करके आदमी अपनी रीडिंग इंप्रूव कर सकता है। फर्स्ट थिंग इज़ पार्सिंग, और दूसरा है डिक्शनरी का प्रयोग करके वाक्यों की मीनिंग, शब्दों की मीनिंग निकाल करके किसी तरह से कोशिश करना कि हम सही अर्थ निकालें। ठीक है, चलिए अब हम लोग सेकेंड पार्ट जो है आज की अपनी रीडिंग का जो रहता है न्यूज़पेपर वाला, उसे शुरू करते हैं। हमेशा ध्यान दीजिएगा, यह जो बुक आप पढ़ रहे हैं वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ के रूप में दी हुई है, उसे डाउनलोड कर लें। और जो न्यूज़पेपर वाला पार्ट्स हम लोग करते हैं वह सिंटेक्स एनालिसिस हम लोग हमेशा फ्रंट पेज पे पहली न्यूज़ हेडलाइन का करते हैं। तो देखा जाए, चलिए, ये आज का अखबार है आपका, बता देते हैं हम आपको। पार्सिंग से शुरू करते हैं। कोरोना वायरस टॉल यहाँ पे कंपाउंड नाउन की तरह यूज हुआ है। एक से अधिक शब्दों से मिलकर बने नाउन को कंपाउंड नाउन कहते हैं। टचेस, क्योंकि यह सिंगुलर है तो यहाँ पे हमने वर्ब का पांचवा रूप यूज किया है। 62 यहाँ पे एक नंबर की तरह इस्तेमाल हुआ है। तो कोरोना वायरस मृतकों की संख्या यानी उसके शिकार की संख्या, उससे मरने वाले लोगों की संख्या बासठ को छू गई है। रिवाइज्ड एडजेक्टिव है। टेस्टिंग नॉर्म्स आपका कंपाउंड नाउन है। लाइकली आपका एडवर्ब है, यानी संभावना है कि जल्द ही रिवाइज्ड यानी नए जांच के नियम सामने आएंगे। यानी कि कोचिंग कब ओपन होगा सर? प्रिंस, जब भारत ओपन होगा तब कोचिंग भी ओपन होगा, ठीक है। When India opens the coaching will open. आप खुद सोचिए कि तीन से चार घंटा हम पर डे इसके बावजूद पढ़ा रहे हैं, तो आप सोच सकते हैं कि हम तो ऑलरेडी चाहते हैं कि कोचिंग ओपन हो जाए, ठीक है। लेट्स प्रे। आगे देखा जाए, आगे है मीनिंग हमने बता दी कि कोरोना वायरस के मृतकों की संख्या बासठ को छू चुकी है और नए रिवाइज्ड जांच के जो नियम है वो जल्द ही जारी किए जाएंगे कि अब पेशेंट्स की जांच करनी है तो कैसे करनी है, ठीक है। Two five two five sixty three यह नंबर है, क्योंकि यह एक से अधिक है इसलिए जो अपना नाउन है केसेस वह भी प्लूरल है। कंफर्म वर्ब का दूसरा रूप है। अक्रॉस आपका प्रीपोजिशन है और कंट्री आपका नाउन है। 647 फिर नंबर की तरह यूज़ किया है हमने। ऑफ आपका प्रीपोजिशन है, विच आपका रिलेटिव प्रोनाउन है, आर आपका मेन वर्ब की तरह इस्तेमाल हुआ है, फ्रॉम प्रीपोजिशन है, निज़ामुद्दीन क्लस्टर आपका कंपाउंड नाउन है। और इन केसेस में से दो हज़ार छः सौ तिरपन केसेस जो हैं पूरे देश में, उनमें से छः सौ सैंतालीस निज़ामुद्दीन में जो तबलीगी जमात की मीटिंग हुई थी उसमें से हैं। यानी कह सकते हैं कि 25% जो भारत के टोटल केसेस हैं वो एक जगह से उठ करके फ़िलहाल सामने आए हैं। आगे देखा जाए, द नंबर, आपको दो नाउन है जिनको जोड़ने के लिए आपने प्रीपोजिशन ऑफ का प्रयोग किया है। कोविड नाइन्टीन केसेस आपका दूसरा नाउन है, नंबर आपका पहला नाउन है जिसके लिए आर्टिकल द आया है। तो कोविड नाइन्टीन या ऑफलाइन से ऑनलाइन में ही मज़ा आ रहा है सर अभिजीत, बिल्कुल मज़ा आ रहा है, बट हमारी भी ज़रूरतें हैं, बिजली, इंटरनेट, भोजन, कपड़े लत्ते, दवाएं, यह ऑफलाइन से ही आते हैं, ठीक है। तो मज़ा एक अलग चीज़ है और रोज़ी रोटी एक अलग चीज़ है, ठीक है। चलिए आगे देखा जाए तो कंटिन्यूड वर्ब का दूसरा रूप है टू प्लस भी वन यहाँ पे आपने यूज़ किया है। इन आपका प्रेपोजिशन है, द आपका आर्टिकल है, कंट्री आपका नाउन है, विथ आपका प्रीपोजिशन है, 336 आपका नंबर है, न्यू आपका एडजेक्टिव है, केसेस आपका नाउन है, रिपोर्टेड वर्ब का दूसरा रूप है, इन आपका प्रीपोजिशन है, द आपका आर्टिकल है, पास्ट आपका एडजेक्टिव है, 24 आपका नंबर है, आवर्स आपका नाउन है। और काफ़ी कचरा हो चुका है, इस कचरे को अब मिटाना पड़ेगा। और इस तरह से अभिजीत ने मेरी तारीफ नहीं बल्कि मेरी बुराई की, इसका मतलब class में हम बढ़िया नहीं पढ़ाते हैं, ठीक है। चलिए, वाइल आपका यहाँ पे कंजंक्शन है बच्चा, वाइल आपका कंजंक्शन है, 18 नंबर है, मोर आपका एडजेक्टिव है जो डेथ्स नाउन के लिए आया है क्योंकि 18 है तो प्लूरल नाउन है। वर आपका बी वर्ब है, पैसिव वॉइस के लिए यूज किया गया है बी के साथ V three. The union health ministry आपका कंपाउंड नाउन हो गया, एक से अधिक शब्दों से मिलकर बने नाउन को कंपाउंड नाउन कहते हैं। Said on Friday V two on है प्रीपोजिशन ऑफ टाइम, ऑन का प्रयोग हम लोग डे या डेट के लिए करते हैं, और फ्राइडे है आपका नाउन जो कि डे को रिप्रेजेंट करता है। अब हम लोग मीनिंग देख लेते हैं। कृपया चैनल को शेयर करें बच्चा, ठीक है, ताकि अधिक से अधिक लोग जुड़ें। सिर्फ पॉपुलैरिटी मिल चाहता है आदमी, वो भी आप लोग नहीं दिला रहे हैं हमें। समझा देते हैं इस पूरे पैराग्राफ को।
कोविड नाइन्टीन केसेस की संख्या बढ़ रही है देश में। 336 नए केसेस रिपोर्ट किए गए पिछले 24 घंटों में। 336 नए केसेस सामने आए पिछले 24 घंटों में। और taking the total tally to 2547, और इस तरह से जो हमारी टोटल संख्या है वो चली गई है 2547 तक, जबकि 18 मोर डेथ्स वर रिपोर्टेड, 18 मृत्यु यानी 18 लोगों की मौत भी क्या है, इसकी भी रिपोर्ट आई है कि 18 लोग मरे हैं। हाँ शिबू, सब्सक्राइब भी करें सब कोई, ठीक है, आपने ये सही कहा, शेयर भी करें, सब्सक्राइब भी करें। 2547 नए रोगी सामने आए हैं और 18 लोगों की मौत हुई है। और यह जानकारी किसने दी है? द यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री यानी केंद्रीय स्वास्थ्य विभाग ने, स्वास्थ्य मंत्रालय ने। कब यह जानकारी दी हमें? तो यह जानकारी हमें शुक्रवार को दी गई। तो आई होप इतना समझ में आया होगा। भाषा सरल रखने की कोशिश की जाती है। फिलहाल तो 3 सेशन मिनिमम रह रहे हैं सर। आ, 3 सेशन है आपके क्लोज टेस्ट, एडिटोरियल और रीडिंग, ठीक है। इसमें और कुछ जोड़ेंगे, आ, एक दो दिन में ही जोड़ देंगे, हो सकता है कल से ही जोड़े, बट ये 3 सेशन के लिए हमेशा आप लोग प्रिपेयर्ड रहें। क्लोज टेस्ट के वीडियो का लिंक हम इस वीडियो के अंत में डाल दिया करेंगे, और जो उसको टास्क है बनाने का उसका पीडीएफ उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो फिलहाल इसको आप लोग फॉलो करो, फिर और भी चीज़ हम जोड़ेंगे। तब तक के लिए थैंक यू। आई होप आपने जितना समय दिया उसका वर्थ आपको मिला होगा।